हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू निटिंग ट्यूटर यह देखिए मैं आपके लिए आज लेकर रही हूं आज हम बनाने जा रहे हैं यह देखिए दो कलर का डिजाइन है यह इसे आप बच्चों की फ्रॉक में कुर्थी में किसी में भी डाल सकते हैं या इसको एक बॉर्डर के तरह भी बना सकते हैं यह देखिए आज हम यह डिजाइन बनाएंगे अज़ाइन इसमें शुरू करेंगे यह 19 फंदों में आता है एक गुमाओ यह पूरा 19 फंदों में आएगा लहरिया की तरह आता है यह डिजाइन जब आप फंदे डालें तो 19 के मॉल्टिपल और एक फ बंदा इधर उदर एक इस्ट्रा रखेंगे यह देखिए एक बंदा हम ने एक इस्ट्रा जो है वह ले लिया उसके बाद हम दो बंदे का एक बंदा बुनेंगे एक हो गया फिर से दो का एक बुनेंगे पिर से दो का एक बुनेंगे यह देखिए तीन बार ऐसे करेंगे दो का एक दो का एक उसके बाद दागा पीछे लेंगे एक पंदा बुनेंगे धागा आगे लेंगे ये पंदा बुनेंगे फिर से धागा आगे लेंगे फिर बुनेंगे फिर से धागा आगे लेंगे यह हमें छे बार करना यहां छे जाली डलेंगे एक दो तीन चार पांच फिर धागा अगे लेंगे फिर बुनेंगे यह हमारी छे जाली होगी इसके बाद हम धागा अगे करेंगे और छे बार हम दो का एक बुनेंगे यह देखिए दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे हम छे बार चार पांच छे इसके बाद हम धागा पीछे लेंगे फिर एक बंदा बुनेंगे दागा आगे लेंगे और फिर से छे जाली डालेंगे एक दो लुक्ती तीन चार पांच छे इन देखिए उसके बाद हम तीन बार फिर दो पंदे का एक बंदा करेंगे लेंगे एक, दो, तीन, पंदे को हम ऐसे बना देंगे, यह देंगे, साथाई जाएगे, और कीजिए सिधा नोर देंगे, देखिये अब हमारी दो सलाई अधाने फिलेन हो चुकी है, आप już 3 आंधी बना लीए हम यह सलाईगे करेंगे, चार सलाई का डिजाइन है, तीन सलाई हमारी हो चुकी है, एक डिजाइन डाला हमने, दो प्लेन बनाई, अब यह चौत ही सलाई है, इसमें हम दूसरा धागा लगाएंगे, यह देखिए, यह पूरी सलाई हम इस वाले धागे से बनाएंगे, यह भी साधी ही बनेगी, यह देखिए, अभी हमारी पूरी सलाई हो चुकी है, अब हम जो हमने यहाँ डिजाइन डाला था, हम उसी को रिपीट करेंगे, देखिए, एक पंदा हमने ऐसे खाली ले ले लिया बनाई, अब हम तीन बार, दो का एक बनाएंगे, दागा पीछे लेंगे, एक पंदा बनेंगे, दागा आगे लेंगे, पीछे से बनेंगे, फिर दागा आगे लेंगे, फिर बनेंगे, दागा आगे लेंगे, छे बार हम ऐसा ही करेंगे, यहां यह 6 जाली बन जाएंगे, यह देखिए 6 हो गए, एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, अब हम 6 बार 2 का एक बनाएंगे, यह देखिए, चार बार हो गया, यह 5, यह 6, दागा पीछे करेंगे, एक बनाएंगे, दागा आके लेंगे, फिर हम 6 बार यही रिपीट करेंगे, यह देखिए, उसके बाद हम फिर तीन बार, दो पंदे का एक बनाएंगे, यह देखिए, यह हमारे डिजाइन आगे, इसके बाद हम फिर दो सलाई इसी कलर से साधी बनेंगे, और फिर दूसरा कलर लगाएंगे, यह देखिए, यह बनने के बाद ऐसा दिखेगा, अगर आपको मेरा डिजाइन पसंद आया हो, तो इसे लाइक करिए, और मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, थैंक यू,